Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है, सुबह 10 बजे हमारी क्लास होती है, जहां पर railway group D science के लिए जो आपका डर है वो हमेशा के लिए निकल जाएगा। बहुत शानदार प्रिपरेशन कुछ इस प्रकार से कि भैया सिलेक्शन हम लोगों से दूर ना रह पाए। ठीक है दोस्तों, तो क्लास स्टार्ट करते हैं। आज मैं आप लोगों को करवाऊंगा vitamin and mineral के क्वेश्चन, जिसके माध्यम से आप लोगों का ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और जो अपनी थीम है एक क्लास एक चैप्टर खत्म, इसका आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, आज शाम को चार बजे मैं आप लोगों को डॉपलर इफेक्ट पढ़ाऊंगा। कल ही क्लास नहीं हो पाई थी, ठीक है, तो शाम को चार बजे आप लोगों को डॉपलर इफेक्ट पढ़ाऊंगा। और आज का मोटिवेशनल कोट देखो कितनी शानदार चीज है दोस्तों। इस प्रकृति में आपके आसपास में जितनी भी गतिविधियां हो रही है उससे हमें बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती है। और यहां पर जो हम लोगों को सीख लेनी चाहिए वो लेनी चाहिए कोहरे से, क्योंकि जब कोहरा होता है आप लोग बहुत ज्यादा दूर की नहीं देख पाते हो, तो आप लोग क्या करते हो, बिल्कुल जहां तक का दिख रहा है वहीं पर ध्यान रखते हो। तो स्वयं वही वही चीज है। अभी आप लोग मत सोचो यार छह महीने बाद क्या होगा, बारह महीने बाद क्या होगा, एक साल बाद क्या होगा, शादी होने के बाद क्या होगा, ये क्या होगा। यार अभी सिर्फ आप लोग एक महीने पे देखो, क्योंकि आप लोगों का एक महीने आपके पास में समय बचा है, है ना, पता नहीं वो एक महीना भी पूरा है या नहीं है, उसकी भी कोई श्योरिटी नहीं है। तो पूरा केवल इस पर फोकस करो कि मेरी जो कमियां हैं उसको पूरा करना है, सिलेबस पूरा करना है, बेस्ट देना है, अपने आप सारी चीजें बेस्ट हो जाएगी। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं vitamin and mineral. Question number one आपकी स्क्रीन पे। तो जब विटामिन की स्टडी कर रहे हैं हम लोग, विटामिन के बारे में क्वेश्चन कर रहे हैं, तो पहला क्वेश्चन ही होना चाहिए ना कि विटामिन की स्टडी क्या कहलाता है। विटामिन के अध्ययन को आप लोग क्या बोलोगे? चार आप लोगों को ऑप्शन दिया हुआ है। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा, मतलब सारे ही देखने पे ऐसा लग रहा है कि यार ये विटामिन के स्टडी से रिलेटेड ही होंगे, बट दोस्तों करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा विटामिनोलॉजी। ठीक है, इस बार आप लोगों के पूछा गया था एनटीपीसी सीबीटी वन में, है ना, रीजनिंग के फॉर्म में लिखा हुआ था, वहां पर आप लोगों का लिखा हुआ था ऐसा कि वायरोलॉजी, यहां पर लिखा हुआ था वायरस, तो यहां पर उन्होंने लिखा था कि क्या फंगस के बराबर होगा। तो आप लोग देखो वायरस की स्टडी को हम लोग बोलते हैं वायरोलॉजी, सिमिलरली फंगस यानी कवक के अध्ययन को हम लोग बोलते हैं माइकोलॉजी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इस बार के एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया था, तो ये भी कुछ मिलता जुलता ही है। तो गलती से अगर वायरोलॉजी होता है ना, या कुछ भी ऑप्शन दिया होता तो उस पर टिक मत कर देते। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर आप लोग बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। दोस्तों आप लोगों से पूछा जा रहा है मानव शरीर के सुचारू कार्य करने के लिए जो विटामिन की कुल संख्या है वो कितनी है। जैसे आप लोगों को पता है हम लोगों को Vitamin ए की भी जरूरत पड़ती है, सी की भी पड़ती है, विटामिन बी वन की भी पड़ती है, तो टोटल कितने विटामिन है ये आप लोगों को बताना है।
तो देखो सिंपल पहली यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि जब आप लोग बीमार होते हो तो डॉक्टर बहुत सारी मेडिसिन आप लोगों को दे, देखते हैं देते हैं। तो इस मेडिसिन में बहुत सारे विटामिन होते हैं। तो मैं आप लोगों को बोलूंगा कि यार आप लोग मतलब ढंग से खाया पिया करो, हरी सब्जियां वगैरह। आज इस क्लास में सब कुछ क्लियर हो जाएगा किस चीज से आप लोगों को कौन सा विटामिन मिलता है, जिससे आप लोगों को ये लेने की जरूरत नहीं पड़े, क्योंकि इन माध्यम से अलग अलग मेडिसिन से आप लोगों को अलग अलग विटामिन मिलते हैं। टोटल कितने विटामिन है देख लो। Vitamin A, vitamin B कहां गया अभी बताते हैं। तो vitamin A, C, D, E, K, total कितने विटामिन हो गए, ये हो गए पांच। अब दोस्तों जो विटामिन बी है वो पूरा का पूरा एक कॉम्प्लेक्स है, पूरा का पूरा समूह है, इसमें टोटल आठ विटामिन होते हैं। तो आठ ये हो गए, पांच ऊपर हो गए, टोटल कितने हो गए आपके तेरह हो गए। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्लियर है क्या? बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ध्यान से देखिए, आंसर बताइए। देखो दोस्तों आप लोग बहुत अलग अलग मिनरल यानी खनिज खाते हो, जैसे सोडियम भी आप लोग खाते हो, पोटेशियम भी खाते हो, कैल्शियम भी खाते हो, आयरन भी खाते हो, और मिनरल्स की हमारे बॉडी में बहुत जरूरत होती है क्योंकि अलग अलग मिनरल के कार्य अलग अलग होते हैं। जैसे हम लोग बात करें कैल्शियम, तो ये हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है। बात करें सोडियम, तो अगर आपने सोडियम नहीं खाया तो आपका ब्लड प्रेशर काफी कम हो जाएगा। अगर आप लोगों ने आयरन नहीं खाया तो आप लोगों की बॉडी में जो आरबीसी पाई जाती है, लाल रक्त कोशिकाएं, इनका निर्माण नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हो ब्लड की कमी हो रही है हमारी बॉडी में। ठीक है, तो आप लोगों से बोला जा रहा है कि इनमें से कौन सा मिनरल मैक्रो मिनरल है। अभी मैक्रो मिनरल क्या होता है दोस्तों, जितने भी आप लोगों के मिनरल्स होते हैं ना, उनको आप लोग दो पार्ट में बांट सकते हो। एक होता है आप लोगों का मैक्रो और एक होता है आप लोगों का माइक्रो। इन दोनों में डिफरेंस क्या है? तो अगर किसी मिनरल की मात्रा प्रतिदिन आप लोगों को 100 mg चाहिए, है ना, 100 mg या 100 mg से ज्यादा चाहिए, तो उसको आप लोग बोलेंगे मैक्रो मिनरल। अगर किसी मिनरल, किसी खनिज की मात्रा प्रतिदिन आप लोगों को 100 mg से कम की चाहिए है तो उसे आप लोग बोलेंगे माइक्रो मिनरल। आप मुझे एक चीज बताइए, क्या आप लोगों के खाने में नमक होता है क्या? बिल्कुल होता है यार। आप लोग रोटी खाते हो ना, रोटी, तो आटे में नमक मिलाते हो क्या? बिल्कुल मिलाते हो। सब्जी में नमक होता है, तो कितना सारा नमक आप लोग खाते हो दिन में, यानी आपको नमक की मात्रा ज्यादा चाहिए। नमक से आप लोगों को क्या क्या मिल रहा है? एक तो सोडियम मिल रहा है और एक आप लोगों को क्या मिल रहा है, क्लोरीन मिल रहा है, इसको आप लोग क्लोराइड भी बोल सकते हो। तो कुल मिला के इनकी मात्रा ज्यादा चाहिए होती है, यानी सोडियम भी आपका मैक्रो मिनरल है, ये भी आप लोगों का मैक्रो मिनरल है। दोस्तों दूध आप लोग पीते हो, छाछ आप लोग पीते हो, उससे कैल्शियम मिलता है, यानी कैल्शियम की भी मात्रा ज्यादा चाहिए। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो अगर मैं आप लोगों को बता दूं मैक्रो मिनरल्स कौन, इसके एग्जांपल्स कौन कौन से हैं, तीन तो मैंने आपको बता दिया, सोडियम हो गया, क्लोराइड हो गया, कैल्शियम हो गया। दोस्तों ध्यान रखेंगे पोटेशियम भी मैक्रो मिनरल है। इसको कैसे याद रखिए, क्योंकि पोटेशियम क्या करता है, सोडियम की मात्रा को कंट्रोल करता है। तो यार सोडियम जब आप लोग इतना सारा खा रहे हो तो उसको कंट्रोल करने के लिए भी तो कोई बहुत सारा होना चाहिए। तो पोटेशियम आपका क्या करता है, सोडियम की मात्रा को कंट्रोल करता है। अगर आपकी बॉडी में सोडियम बहुत ज्यादा हो जाएगा, पोटेशियम उसको कम कर देगा। अगर सोडियम बहुत कम हो जाएगा, पोटेशियम उसको क्या कर देगा, बढ़ा देगा।
अब आप लोग बोलोगे ऐसे कैसे बढ़ा देगा? आप लोग जो चीज खा रहे हो ना उससे एब्जॉर्प्शन बढ़ा देता है ये, ठीक है। फास्फोरस, मैग्नीशियम, सल्फर, तो ये आप लोगों के साथ होते हैं मैक्रो मिनरल। इसके अलावा बाकी जितने भी है सारे के सारे माइक्रो है। क्लियर है क्या? चलिए आंसर बताइए इसका, बताइए कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? तो टोटल जितने भी विटामिन हैं इसमें कुछ आप लोगों के जल में घुल जाते हैं, कुछ जल में नहीं घुलते, कुछ वसा में घुलते हैं, फैट में घुलते हैं। तो आप लोगों से पूछा जाए वाटर में सॉल्यूबल कौन कौन से हैं, सिंपल सी ट्रिक याद रखो, व्हाइट ब्लड सेल यानी श्वेत रक्त कोशिका को हम लोग बोलते हैं ना शॉर्ट में डब्ल्यूबीसी। तो वाटर यानी जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से होते हैं? विटामिन बी और विटामिन सी। तो जल में घुलनशील विटामिन कौन सा हो जाएगा? विटामिन सी भी होता है और विटामिन बी भी होता है। आपको पता है टोटल आठ विटामिन बी होते हैं, vitamin B one, B two, तो सारे के सारे आप लोगों के क्या है, वाटर सॉल्यूबल है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो सिंपल से आप लोगों को ध्यान रखना है, जो विटामिन होते हैं दो प्रकार के, एक फैट सॉल्यूबल यानी वसा में घुलनशील और एक वाटर सॉल्यूबल। तो वाटर सॉल्यूबल कौन कौन से बताए मैंने, विटामिन बी और विटामिन सी। और इसको याद करने की ट्रिक क्या है, सिंपल सी याद रख लो, कीड़ा जो कुछ बच्चों के हैं। तो दो vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये चारों के चारों आप लोगों के फैट सॉल्यूबल होंगे, बाकी आप लोगों के वाटर सॉल्यूबल। चलिए आंसर बताइए इसका, आंसर बताएँ। आप लोगों से क्या बोला जा रहा है, विटामिन बी सिक्स डैश घुलनशील है जिसकी कमी से डैश रोग होता है। तो मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया है डब्ल्यूबीसी से याद रखो वाटर सॉल्यूबल कौन कौन से होते हैं, विटामिन बी और विटामिन सी। तो विटामिन बी सिक्स भी वाटर सॉल्यूबल होगा क्या? बिल्कुल। तो ये आप लोगों का होगा वाटर सॉल्यूबल यानी जल में घुलनशील। क्या ऑयल में, तेल में घुलनशील होगा क्या? तेल में किसकी मात्रा ज्यादा पाई जाती है? फैट की। तो तेल में कौन से विटामिन आप लोगों के घुलेंगे जो फैट में घुल सकते हैं? Vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A. चलिए ये तो समझ में आ गया जल में घुलनशील है दोस्तों। इसकी कमी से क्या होता है? तो इसकी कमी से होता है दोस्तों कन्वर्जन। अब आप लोग बोलोगे सर ये कन्वर्जन होता क्या है? देखिए दोस्तों, हमारा जो पूरी की पूरी बॉडी कंट्रोल होती है वो किसके द्वारा होती है? हमारे नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र के द्वारा होती है। इस तंत्रिका तंत्र का मुख्य अंग कौन सा है? आप लोगों का ब्रेन है। आपका ब्रेन ही आपके बॉडी की सारी एक्टिविटी को कंट्रोल करता है, आपके मसल्स यानी मांसपेशियों के मूवमेंट को, आपके बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को, बहुत सारी चीजें आप लोगों के ब्रेन के द्वारा कंट्रोल होती है। तो दोस्तों जो नर्वस सिस्टम होता है ना, तंत्रिका तंत्र, अगर आप लोग चाहते हो कि ये प्रॉपरली कार्य करे तो आप लोगों की बॉडी में विटामिन बी सिक्स की सफिशिएंट मात्रा होनी चाहिए, क्योंकि विटामिन बी सिक्स आप लोगों का इंपॉर्टेंट है नर्वस सिस्टम यानी तंत्रिका तंत्र की प्रॉपर एक्टिविटी के लिए। कहानी क्लियर है? अब मान लीजिए आपकी बॉडी में विटामिन बी सिक्स की कमी होगी तो आप लोगों का नर्वस सिस्टम ढंग से काम करेगा कि नहीं? आप लोग बार बार कभी बेहोश हो जाओगे, हो जाओगे आप, आपकी मसल्स है ना ढंग से काम नहीं करेगी तो बार बार आप लोग गिर जाओगे। तो इसी को आप लोग बोलते हैं कन्वल्जन। तो ये किसकी वजह से होता है? विटामिन बी सिक्स की कमी से होता है और इसी को आप लोग हिंदी में आक्षेप बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे।
क्वेश्चन बताइए आपकी स्क्रीन पे है। देखिए आप लोगों से बोला जा रहा है विटामिन के अधिक सेवन की स्थिति को आप लोग क्या बोलोगे। यार विटामिन अच्छी बात है, आप लोगों को लेने चाहिए, बट आप लोग ज्यादा ना ले, क्योंकि कुछ कुछ विटामिन ऐसे हैं जिनके एक्सेस अमाउंट जब आप लोग की बॉडी में स्टोर हो जाता है ना, वो कुछ समय बाद में एक पॉइजन की तरह कार्य करते हैं, है ना। तो विटामिन ज्यादा नहीं होने चाहिए, है ना, मतलब एक जो लिमिट है उतनी होनी चाहिए यार, लिमिट से ज्यादा तो आप लोगों का पानी भी बेकार है, आप लोगों को पता है ना दोस्तों। तो आप मुझे बताइए अगर आपकी बॉडी में विटामिन की मात्रा ज्यादा हो, आपने सेवन ज्यादा कर लिया, तो इस वाली कंडीशन को क्या बोलोगे? देखिए समझिए मेरी बात को। देखो तीन केस होते हैं यहां पर। एक तो होता है आप लोगों का अविटामिनोसिस। अ का मतलब क्या है, कुछ कमी है, ठीक है। तो बेसिकली अगर आपकी बॉडी में एक या ज्यादा विटामिन की कमी हो तो इसको आप लोग बोलेंगे अवाइटामिनोसिस, ठीक है। एक होता है हाइपो। हाइपो का मतलब क्या होता है, कमी। हाइपर का मतलब क्या होता है, वृद्धि। तो अगर आप लोगों की बॉडी में, ठीक है, डेफिशिएंसी हो किसी एक की, है ना, मतलब डेफिशिएंसी का मतलब थोड़ी सी कुछ कमी हो जाए। टोटल डेफिशिएंसी का मतलब क्या है, वो आपकी बॉडी में बिल्कुल भी नहीं है। डेफिशिएंसी का मतलब है तो सही, बट जितना अमाउंट होना चाहिए था उतना नहीं है, तो इसको आप लोग बोलेंगे हाइपोविटामिनोसिस। और अगर आप लोगों की बॉडी में विटामिन की मात्रा ज्यादा हो गई, एक्सेस अमाउंट हो गया, तो इसको आप लोग बोलेंगे हाइपर विटामिनोसिस। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। दोस्तों हाइपर से याद रखिएगा, ये वर्ड इस्तेमाल होता है किसी चीज की वृद्धि को दर्शाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। आप लोगों से बोला जा रहा है, एक जना बोल रहा है सर ऑप्शन हिंदी में देते हैं इसके। दोस्तों इसको हिंदी में यही बोलते हैं, इसलिए मैंने इसको हिंदी में नहीं लिखा, ठीक है। चलिए विटामिन बी टू को और किस नाम से आप लोग जानोगे, तो टोटल आठ विटामिन बी होते हैं, आप लोगों को पता है। विटामिन बी वन होता है, विटामिन बी टू होता है, विटामिन बी थ्री होता है, बी फाइव होता है, बी सिक्स होता है, बी सेवन होता है, बी इलेवन होता है, बी ट्वेल्व होता है। तो विटामिन बी टी बी टू को किस नाम से जानते हो? तो देखिए जो टोटल आप लोगों के पास में आठ विटामिन है, इन सबके मैं नाम आप लोगों को बता देता हूं। विटामिन बी वन का होता है थाइमिन, विटामिन बी टू का होता है आप लोगों का राइबोफ्लेविन, विटामिन बी थ्री का होता है आप लोगों का नियासिन, विटामिन बी फाइव का होता है pantothenic acid, vitamin B six का होता है पायरिडॉक्सिन, विटामिन बी सेवन का होता है बायोटिन, विटामिन बी नाइन का होता है फॉलिक एसिड। या आप लोग इसको एक नाम से और जानते हो, इस बार के एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया विटामिन बी नाइन का दूसरा नाम क्या है, और ऑप्शन में फॉलेट दिया हुआ था। बच्चे बोले पता नहीं यार गलत दिया है क्या दिया है, अरे फॉलेट ही आप फॉलिक एसिड को ही फॉलेट के नाम से भी जानते हो। और विटामिन बी ट्वेल्व जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा कोबेलेमिन। अब आप लोग क्या करते हो, उसके लिए ट्रिक याद रखते हो, है ना, पता नहीं अलग अलग ट्रिक ट्रिक आप लोग याद रखते हो। रथ पर एक टॉफी, जैसे मैंने भी आप लोगों को क्लास में करवाया, थारी नीने पापी बाई से नॉन फोल्डेबल बारह कंबल खरीदे यार, बट मैं आप लोगों को बोलूंगा ट्रिक पे मत जाओ, क्योंकि आप एक छोटा सा एग्जांपल बताइए, आपके एग्जाम में पूछा गया है विटामिन बी नाइन का साइंटिफिक नेम बताइए, तो आप पहले ट्रिक लिखेंगे, मतलब मान लो रथ पर एक टॉफी है ना, रे से हो जाएगा विटामिन, मतलब समझ रहे हो आप। अच्छा ये तो उसका है, सारे विटामिन का है। जैसे मान लो आपने एक ट्रिक याद रख ली, था री नी ने पापी बाई से नॉन फोल्डेबल बारह कंबल खरीदे, जो मैंने बताया था, तो आप लोगों का अल्टीमेटली ट्रिक के नाम पे टाइम कंज्यूम हो रहा है। तो आपको मुंह जबानी रटे रहना चाहिए यार। जैसे आप लोगों से कोई बोले विटामिन बी थ्री का क्या है, नियासिन, विटामिन बी वन का क्या है, थाइमिन है, विटामिन बी नाइन का क्या है, फोलेट है, विटामिन बी सेवन का क्या है, बायोटीन है, विटामिन बी ट्वेल्व का क्या है, कोबेलिमिन है, ये इसको साइनोकोबेलिमिन भी बोलते हो। तो आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करूंगा सीधे आप लोग याद रखो, मतलब मुश्किल से आपको दस पंद्रह मिनट लगेंगे यार, बट अगर मुंह जबानी आप लोग याद रखोगे तो एग्जाम में आप लोगों के लिए बहुत बहुत ईजी रहेगा। तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, विटामिन बी टू की बात कर रहे थे, राइबोफ्लेविन हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे। अब देखिए दोस्तों विटामिन बी टू है ना, इसका केमिकल नेम मैंने आप लोगों को बता दिया, राइबोफ्लेविन। आप लोगों से कई बार पूछा जाता है निम्न में से कौन से विटामिन को विटामिन जी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों विटामिन बी टू ही है जिसके आप लोग विटामिन जी के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इसका जो अपीयरेंस होता है वो गोल्ड कलर का होता है। बात करें इसकी कमी से कौन सी डिजीज हो जाती है, इसकी कमी से हो जाता है ग्लोसिटिस। दोस्तों ग्लोसिटिस में क्या होता है, जो आप लोगों की टंग होती है जो ये थोड़ी सी मेजेंटा कलर की हो जाती है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इसमें थोड़ी सी सूजन आ जाती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अल्सर हो जाते हैं, मुंह, मुंह के छाले हो जाते हैं, मुंह में हो जाते हैं अल्सर आप लोगों के, जिसे आप लोग कैलियोसिस और हिंदी में ओष्ठ विदरता भी बोलते हैं। तो ये आप लोग सारी चीजें ध्यान रखेंगे। चलिए आंसर आप लोग बताएंगे, जल्दी से बताइए दोस्तों। क्वेश्चन में आप लोगों से बोला जा रहा है नियासिन की कमी के सभी लक्षण है सिवाय डैश के। तो नियासिन क्या होता है, अभी मैंने आप लोगों को पिछली स्लाइड में बताया था, विटामिन बी थ्री को ही आप लोग नियासिन के नाम से जानते हो। दोस्तों एक्चुअली में विटामिन बी थ्री की कमी से कौन सी डिजीज होती है, थ्री डी डिजीज होती है। अब आप लोग बोलोगे सर ये थ्री डी क्या होता है, कोई तीन दिशा में दिखती है क्या? नहीं दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को बताता हूं। देखो इधर देखो, एक्चुअली में विटामिन में बी थ्री की कमी से थ्री डी डिजीज होती है, जहां पर पहले डी का मतलब है डायरिया यानी दस्त यानी लूज मोशन, दूसरे डी का मतलब है डर्मेटाइटिस यानी त्वचा रोग, आप लोगों के स्किन में इंफेक्शन हो जाता है, और तीसरा है दोस्तों डिमेंशिया। डिमेंशिया में आप लोगों का क्या होता है, आदमी है ना बहुत ज्यादा चीजें याद नहीं रख पाता, और इन्हीं को आप लोग कंबाइंड रूप से क्या बोलते हो, पेलाग्रा बोलते हो। तो आप लोग बोल सकते हो पेलाग्रा के ये सिम्टम्स है, तीन सिम्टम्स है। समझ में आ गई बात को? तो कौन सी चीज नहीं होती है, बाल का झड़ना। तो बाल का झड़ना विटामिन बी थ्री की कमी से नहीं होता। तो अगर आप लोग बोलेंगे सर किस विटामिन की कमी से होता है, विटामिन बी सेवन की कमी से होता है। अगर आप लोगों से एग्जाम में पूछा जाए विटामिन बी सेवन का साइंटिफिक नेम क्या है, आप लोग बोलेंगे बायोटीन। अगर आप लोगों से पूछा जाए विटामिन बी सेवन को किसी और नाम से भी जाना जाता है क्या, बिल्कुल दोस्तों इसे ही हम लोग विटामिन एच के नाम से जानते हैं। समझ में आ गया? तो इस एच की कमी से हेयर ये एच वाला हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे।
अब इसमें आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना, क्वेश्चन को पढ़ के पता नहीं सर क्या पूछ लिया, आपको सब आता है। देखो आप लोगों से बोला जा रहा है एंटी पेलेग्रिक विटामिन, तो एंटी पेलेग्रिक विटामिन कौन सा होगा? जो पेलाग्रा को भगाए। तो अभी मैंने आपको बताया विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा होता है, तो अगर आप लोगों का विटामिन बी थ्री आपकी बॉडी में सफिशिएंट मात्रा में होगा तो पेलाग्रा नहीं होगा। तो एंटी पेलाग्रिक विटामिन कौन सा होगा? विटामिन बी थ्री, जिसका नेम हो जाएगा आप लोगों का नियासिन। दोस्तों चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर बताएंगे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, ये आप लोगों के काफी बार पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। और यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बोलना पड़ेगा कि आपको। मनुष्य में कुपोषण रोग डैश है। आप लोगों को चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताइए इनमें से कौन सा आप लोगों का माल न्यूट्रिशन डिजीज है। दोस्तों माल न्यूट्रिशन डिजीज का मतलब क्या है? आपकी बॉडी में भोजन की कमी से, पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग को ही आप लोग क्या बोलते हो? माल न्यूट्रिशन डिजीज बोलते हो। न्यूट्रिशन आप लोग जानते हो पोषक तत्व को बोलते हैं, माल न्यूट्रिशन यानी पोषक तत्वों की कमी। जैसे मान लो कोई प्रोटीन की कमी से हो गया या कोई किसी और की कमी से हो गया, तो मुझे आप लोगों को बताना इनमें से कौन सा एक कुपोषण रोग है। अब आप लोगों को पहला वाला ऑप्शन दिया हुआ है क्रीडू चैट सिंड्रोम, दूसरा आप लोगों को दिया हुआ है क्लिनफेल्टर सिंड्रोम, तीसरा आपको दिया हुआ है पॉट बेली सिंड्रोम और चौथा आप लोगों को दिया हुआ है एडवर्ड सिंड्रोम। क्या करे यार, कुछ समझ में नहीं आ रहा। देखो मैं आप लोगों को एक एक के बारे में बताता हूं। पहले हम लोग समझते हैं किसके बारे में, किसके बारे में, क्रीडू चैट सिंड्रोम, जिसे आप लोग five P five minus syndrome भी बोलते हो। अब दोस्तों क्रीडू चैट सिंड्रोम आप लोगों का है क्या? ये किसी तत्व की कमी से नहीं होता है। ऐसे नहीं है आपकी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की कमी हो गई तो ये डिजीज हो गई, प्रोटीन की कमी हो गई तो ये डिजीज हो गई, फैट की कमी हो गई तो ये डिजीज हो गई, ऐसा नहीं है। एक्चुअली में दोस्तों ये एक जेनेटिक डिजीज है, आनुवांशिक रोग है। अब आप लोग बोलोगे सर आनुवांशिक रोग कौन से होते हैं जो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में आ जाते हैं। अब देखो इसमें एक्चुअली में प्रॉब्लम क्या होती है, आप समझिए मेरी बात को। जैसे हमारा जो शरीर है वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना हुआ है। दोस्तों क्या कोशिका में न्यूक्लियस यानी केंद्रक पाया जाता है क्या? बिल्कुल पाया जाता है। अगर मैं आप लोगों से बोलूं न्यूक्लियस यानी केंद्रक के अध्ययन को क्या बोलते हैं, तो याद रखिएगा कैरियोलॉजी बोलते हैं। इस बार के एनटीपीसी सीबीटी वन में पूछा गया था, बहुत जने आंसर न्यूक्लियोलॉजी लगा के आ गए जो कि गलत था, कैरियोलॉजी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो दोस्तों इस न्यूक्लियस के अंदर एक धागे जैसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिसे आप लोग बोलते हैं क्रोमोसोम। तो हमारी बॉडी में टोटल क्रोमोसोम्स कितने पाए जाते हैं? छियालीस पाए जाते हैं। और एक्चुअली में जो क्रोमोसोम्स होते हैं ना वो पेयर में होते हैं, जैसे ये पहला पेयर, ये दूसरा पेयर, ये तीसरा पेयर, ये चौथा पेयर, ये पांचवा पेयर, है ना। टोटल कितने पेयर होते हैं? तेईस पेयर होते हैं। तो इस क्रूडू चैट सिंड्रोम में क्या होता है, जो आप लोगों का क्रोमोसोम फाइव होता है ना, जैसे मान लो ये पांचवें नंबर का है, तो इसका एक क्रोमोसोम गायब हो जाता है।
तो इसी डिजीज को आप लोग बोलते हो, ये आप लोगों का क्रीडू चैट सिंड्रोम। तो ये किसी पोषक तत्व की कमी से नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं क्लिनफेल्टर सिंड्रोम। दोस्तों क्लिनफेल्टर सिंड्रोम में क्या होता है, जो तेईसवां पेयर होता है ना, जहां पर दो क्रोमोसोम होने चाहिए थे वहां पर एक एक्स्ट्रा आ गया। और जनरली ये आप लोगों के किस में होती है, मेल में होती है। तो मेल में अगर ये समस्या हो गई तो उनकी बॉडी पे कुछ ना कुछ तो प्रभाव पड़ेगा ना, बिल्कुल पड़ेगा। तो मेल की बॉडी में दोस्तों जो टेस्टिस होता है ना, वृषण, इससे एक हार्मोन बनता है जिसका नाम है टेस्टोस्टेरोन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है मेलनेस के लिए, मर्दानगी के लिए, दाढ़ी मूछ के लिए, ग्रोथ के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए। तो अगर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन अगर नहीं बनेगा तो ये सारी चीजें हो पाएगी क्या, नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एडवर्ड सिंड्रोम। एडवर्ड सिंड्रोम देखो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ था ना। देखिए दोस्तों एडवर्ड सिंड्रोम में क्या होता है, जो 18वें नंबर का आप लोगों का पेयर होता है ना, इसमें एक एक्स्ट्रा आ जाता है। जैसे दो है ना, दो की जगह तीन हो गए, तो जब दो की जगह तीन हो जाते हैं इसको बोलते हैं ट्राइसोमी। क्या बोलते हैं दोस्तों, ट्राइसोमी। और अगर दो की जगह एक हो जाता है तो इसको आप लोग बोलते हैं मोनोसोमी। तो जैसा कि मैंने अभी आपको बताया एडवर्ड सिंड्रोम डिजीज में क्या है, जो 18वां आप लोगों का क्रोमोसोम का पेयर है ना, उसमें एक एक्स्ट्रा आ गया, तो इस, इसी डिजीज को हम लोग ट्राइसोमी 18 के नाम से भी जानते हैं। तो इनमें से एक भी डिजीज ऐसी नहीं है ए बी डी जो किसी तत्व की कमी से हो रहा है। बात करते हैं option number C, pot belly. Pot belly का मतलब कि आपका पेट थोड़ा सा इस शेप का हो गया। अब आप बोलेंगे सर मैंने ज्यादा खाया होगा इसलिए वो होगा, अरे नहीं, ये आप लोगों के प्रोटीन की कमी से होता है, ठीक है। तो correct answer option number C हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था ना, क्योंकि देखो इन तीनों में आप लोगों को बहुत कंफ्यूजन रहता है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, तो मेरे को लगा कि बिल्कुल सही मौका है, क्वेश्चन यहां पर टिपका दो, बिल्कुल सारी आप लोगों का क्रिस्टल क्लियर भी हो जाएंगे आपके कॉन्सेप्ट। चलिए बताइए, जल्दी से बताइए, और दोस्तों सेशन को लाइक और शेयर करते रहिए। बिल्कुल बताओ, आप लोगों से बोला जा रहा है अरुण के मसूड़ों से अक्सर खून आता है, तो ये कौन सी विटामिन की कमी से हो सकता है? तो पहले तो बात करते हैं मसूड़ों में खून आना ये कौन सी डिजीज के सिम्टम है, तो ये है स्कर्वी डिजीज के। दोस्तों स्कर्वी जो डिजीज होती है आपको सभी को पता है विटामिन सी की कमी से होता है। इसके तहत स्कर्वी डिजीज जिसको है उनके गम्स में ब्लीडिंग आती है, सूजन आती है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विटामिन सी। आप लोगों को यह भी पता है विटामिन सी का साइंटिफिक नेम क्या होता है, एस्कॉर्बिक एसिड होता है। अब दोस्तों आप बोलेंगे सर ये तो सिंपल क्वेश्चन है। दोस्तों सिंपल क्वेश्चन नहीं है, मैं आपको बताता हूं। अभी आप लोगों का क्या कौन सा पेपर था, तो सीएचएसएल का था, पता नहीं कौन सा था, उसमें पूछा गया विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। आप लोग रट के जाते हो नाइट ब्लाइंडनेस, यानी रतौंधी ऑप्शन में था ही नहीं।
अभी मैं उसके पीछे की कहानी बताऊंगा, वो क्वेश्चन भी मैंने इंक्लूड करा है। तो सिमिलरली आप लोगों से पूछा जाएगा विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, आप लोग स्कर्वी ढूंढोगे, स्कर्वी मिलेगा नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, स्कर्वी डिजीज का ही दूसरा नाम क्या है, स्कॉर्ब्यूटस है। याद रह जाएगा क्या, एस एस से याद रख लेना, स्कॉर्ब्यूटस स्कर्वी रोग का दूसरा नाम है। अगर इस डिजीज के तहत होता क्या है, बेसिकली आपके गम्स यानी मसूड़ों में सूजन आती है, ब्लीडिंग होती है। बताइए, मानव शरीर में टोकोफेरोल की कमी किसका कारण बनती है? दोस्तों विटामिन सी का तो साइंटिफिक नेम टोकोफेरोल है, सॉरी विटामिन सी का तो साइंटिफिक नेम एस्कॉर्बिक एसिड है। तो अगर यहां पर बोला जाता है मानव शरीर में एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से कौन सा रोग होता है, तब आपका जाके आंसर स्कर्वी होता। तो ये नहीं हो रहा, इसको भी हटाओ। विटामिन बी थ्री का साइंटिफिक नेम है नियासिन। अगर बोला जाता मानव शरीर में नियासिन की कमी से क्या होता है, तब आपका आंसर पेलाग्रा होता। अब नियासिन नहीं पूछा जा रहा है तो यार इसको भी हटाओ। आप लोगों को पता है विटामिन बी वन की कमी से जो डिजीज होती है उसको बोलते हैं बेरी बेरी। तो यहां पर विटामिन बी वन थायमीन की कमी से क्या होता है ये पूछा गया कि नहीं, तो बेरी बेरी भी नहीं होगा यार, एक ही ऑप्शन बचा। तो आप लोगों को मैं बता दूं टोकोफेरोल जो होता है वो विटामिन ई का साइंटिफिक नेम होता है और इसकी कमी से क्या होता है, इनफर्टिलिटी, बांझपन, बच्चे पैदा ना कर पाना, ये वाली प्रॉब्लम होती है। अब दोस्तों इस विटामिन के बारे में मैं आप लोगों को बहुत सारी चीजें बताता हूं, ठीक है। देखो आप इन पांचों के साइंटिफिक नेम आप लोगों को ध्यान रखना है। ए का पता है रेटिनॉल है, सी का मैंने अभी आपको बताया एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन बी के मैंने आपको बता दिया, विटामिन डी का कैल्सीफेरोल, विटामिन ई आप लोगों का टोकोफेरोल। अब देखो इस टोकोफेरोल पे आप लोग नजर डालो। देखो दोस्तों एक्चुअली में क्या है, इससे कई क्वेश्चन आते हैं क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। आप लोगों से सबसे पहला क्वेश्चन जो बहुत ज्यादा इससे पूछा जाता है कि कौन सा विटामिन ऐसा है जिसे ब्यूटी विटामिन के नाम से जानता है। तो आप लोग इस इमेज को ध्यान रखिए, विटामिन ई को ही आप लोग ब्यूटी विटामिन के नाम से जानते हो। आप बोलोगे सर ऐसा क्यों होता है, इसको खाने से सुंदर क्यों होते हैं? देखो समझो, एक्चुअली में ये एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह कार्य करता है। आपके मन में फिर एक क्वेश्चन आएगा कि सर व्हाट इज एंटीऑक्सीडेंट। देखिए आप लोगों को पता है जो ऑक्सीजन होता है वो अकेला नहीं रह सकता, बहुत अनस्टेबल है, तो अपने पास वाले ऑक्सीजन के साथ में जुड़ के ये निर्माण कर लेता है O2 का। दोस्तों मान लीजिए आपके बॉडी में फ्री ऑक्सीजन आ गया, तो क्या वह आपका स्टेबल होगा क्या? नहीं सर, बहुत ज्यादा रिएक्टिव होगा, बहुत ज्यादा अनस्टेबल होगा, तो वो आपके ऑर्गन से रिएक्ट करना स्टार्ट कर देगा, आपकी स्किन से रिएक्ट करना स्टार्ट कर देगा, आपके हार्ट से रिएक्ट करना स्टार्ट हो जाएगा। हार्ट अटैक किस वजह से आ रहा है दोस्तों? इसी वजह से आ रहा है, आपकी बॉडी में फ्री ऑक्सीजन आके धमाल मचाता है। तो आप लोगों को ऐसा खाना खाना चाहिए जिसमें एंटीऑक्सीडेंट हो। एंटीऑक्सीडेंट क्या करता है, ये फ्री ऑक्सीजन को खत्म करता है। समझ में आ गई? अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर यार फ्री ऑक्सीजन मेरी बॉडी में आया कहां से? दोस्तों आप लोग बहुत समोसे खाते हो, बहुत कचौरी खाते हो ना, उसी से आता है।
एक्चुअली में जब आप लोग मार्केट में जाते हो तो जो तेल बार बार यूज होता है ना, जैसे आप लोग घर में बनाते हो, हम लोग घर में कितनी बार यूज करते हैं उसको, एक बार, दो बार, तीन बार, मतलब ज्यादा ज्यादा इतना ही। बट यार वो कितनी बार सेम ऑयल में वही सेम चीज निकालते रहते हैं, तो यार उसमें फ्री ऑक्सीजन की मात्रा बहुत ज्यादा पाई जाती है। समझ गए बात को? ठीक है। तो अगर आपकी बॉडी में विटामिन ये एंटीऑक्सीडेंट होगा तो जो फ्री ऑक्सीजन होगी उसको खत्म करता रहेगा। वो फ्री ऑक्सीजन आपकी बॉडी से रिएक्ट नहीं करेगी, स्किन से रिएक्ट नहीं करेगी। अगर स्किन से रिएक्ट करती तो रिंकल्स पड़ते, झुर्रियां पड़ती। अब झुर्रियां नहीं पड़ रही क्योंकि भैया आपकी बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट है, इसीलिए हम लोग इसको ब्यूटी विटामिन बोलते हैं। दोस्तों क्लियर है क्या? तो सर इसके लिए मैं क्या खाऊं? इसके लिए आप लोग बादाम, मूंगफली, हरी, यार हरी सब्जियां सबसे इंपॉर्टेंट है। हरी सब्जियों से सारे विटामिन और सारे मिनरल्स मिल जाते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है। सोयाबीन इसका अच्छा सोर्स है, एग इसका अच्छा सोर्स है, बादाम मूंगफली अच्छे सोर्स है, ठीक है दोस्तों, ठीक है। अब क्या होता है, अगर इसकी कमी हो गई तो समय से पहले बुढ़ापा आ जाएगा ना यार, चेहरे पे झुर्रियां पड़ जाएगी, रिंकल्स पड़ जाएंगे यार। तो यही तो बुढ़ापे की पहचान होती है, तो बुढ़ापा पहले लिया है। दूसरी बात है स्टर्लिटी, बांझपन या इनफर्टिलिटी है ना, बच्चे पैदा ना कर पाना, तो ये इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताओ, क्लियर है क्या भैया? अब तो पढ़ लो, देखो पढ़ने से क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। केयर प्राइस अभिक्रिया का डैश का पता लगाने के लिए इस्तेमाल होता है। अब आप लोग बोलेंगे सर ये क्या आ गया, समझ ही नहीं आया। कोई बात नहीं, अभी समझाता है, टेंशन क्यों लेते हो दोस्तों। जैसे मैं आप लोगों को बोलूं, जैसे आपकी माताजी ने बोली होगी, आपको कभी बोला होगा यार बेटा चाय चखना ये, मैं इस, मैंने इसमें चीनी डाली है या नहीं डाली है। तो आपने मान लीजिए चाय आप लोगों ने पी, आपने बता दिया हाँ मम्मी माताजी आपने चीनी डाल रखी है, आराम से मीठा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आपने बेसिकली क्या करा, उसको टेस्ट करा कि उस चाय में चीनी की प्रेजेंस थी या नहीं थी। क्या मैं सही बोल रहा हूं क्या? तो सिमिलरली यार केमिकल रिएक्शंस बहुत सारी होती है जो बहुत सारी चीजों का पता लगाने के लिए होती है कि अल्कोहल है या नहीं है। मतलब आपने बोला कि सर मैं ये कुछ भोजन लेकर आया हूं, बताओ इसमें प्रोटीन है या नहीं है, तो इसके लिए भी टेस्ट हो सकता है। सर बताइए कार्बोहाइड्रेट है या नहीं है, इसके लिए भी टेस्ट हो सकता है। विभिन्न विभिन्न अभिक्रियाओं के माध्यम से आप लोग पता लगा सकते हैं। तो बस सिंपल सा क्वेश्चन ये पूछा गया है, एक रिएक्शन है जिसका नाम है केयर प्राइस रिएक्शन, तो ये किस चीज का पता लगाने के लिए होता है? ये होता है बीटा कैरोटीन का पता लगाने के लिए। बीटा कैरोटीन, अब आप लोग बोलोगे बीटा कैरोटीन तो ऑप्शन में है ही नहीं, और ये बीटा कैरोटीन होता क्या है सर समझाओ ना, अभी समझाते हैं, टेंशन क्यों लेते हो दोस्तों। बीटा कैरोटीन होता है एक पिगमेंट। सर पिगमेंट को हिंदी में क्या बोलते हैं? वर्णक। सर पिगमेंट क्या होते हैं? ऐसे पदार्थ जो रंग प्रदान करते हैं। सर ये बीटा कैरोटीन कौन सा रंग देता है? ये देता है रेड ऑरेंज। तो अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि क्या पपीता में आप लोगों को बीटा कैरोटीन मिल जाएगा? बिल्कुल। गाजर में मिल जाएगा क्या? बिल्कुल। आम में मिल जाएगा क्या? बिल्कुल। तो जब आप लोग बीटा कैरोटीन वाली चीज खाते हो ना, तो आपका जो लीवर है ना, यकृत है, वो इस बीटा कैरोटीन को किसमें बदल देता है? Vitamin ए में बदल देता है। दोस्तों कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है Vitamin ए का प्रीकर्सर क्या था, मतलब Vitamin ए का जस्ट पहले वाला स्टेप बताओ, बीटा कैरोटीन।
तो आपने जब ये वाली चीज खाई तो आपकी बॉडी में लीवर ने क्या कर दिया, इसको Vitamin A में कन्वर्ट कर दिया। तो अगर आप लोग चाहते हो Vitamin A की कमी ना हो तो आप लोगों को ऐसा भोजन करना है जिसमें बीटा कैरोटीन की मात्रा बहुत ज्यादा हो। तो बेसिकली इस बीटा कैरोटीन किसी फूड में है या नहीं है उसी का पता लगाने के लिए आप लोगों का केयर प्राइस रिएक्शन होता है। और अल्टीमेटली बीटा कैरोटीन अगर है तो मतलब उसमें Vitamin A है, क्योंकि उससे Vitamin A ही तो बनेगा, तो आप लोग बोलेंगे Vitamin A का पता लगाने के लिए होता है। दोस्तों सारी चीजें समझ में आई है क्या? प्लीज दोस्तों थम्स अप करके बताओ, मजा आ रहा है नहीं आ रहा, बताओ जल्दी से बताओ, मजा आया नहीं आया? तो आजकल दोस्तों वो समय गया अब कि Vitamin A का साइंटिफिक नेम बताओ, सी का बताओ, बहुत अच्छी बात है, वो तो आपको करनी ही है। बट आप लोगों को पता है कुछ नए नए क्वेश्चन आ रहे हैं आप लोगों के रिसेंट एग्जाम में, तो आपको उनको भी कवर करते हुए चलना है, क्योंकि वो यार विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, वो 20 साल पहले भी वो क्वेश्चन आ रहा था, आज भी वो थोड़ी आएगा, ऑब्वियसली बात है, ठीक है। तो मैं ये नहीं बोल रहा हूं वो मत पढ़ के जाओ, वो बेसिक तो पढ़ो, बट आप लोग के जो रिसेंट ईयर में कुछ नए क्वेश्चन आ रहे हैं उनको भी आप लोग ध्यान में रखते हुए चलिए। चलिए बताइए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बताइए। देखो आप लोगों से क्या बोला जा रहा है, क्रिएटिनूरिया डैश विटामिन की कमी से होता है। अब पहले तो आप लोग मुझे यह बताइए कि ये क्रिएटिनूरिया होता क्या है, फिर बताएंगे ना कौन से विटामिन की कमी से होता है। दोस्तों आप लोगों से डॉक्टर कई बार बोला होगा कि आप लोग अपने यूरिन का टेस्ट करवा के लाइए, है ना, जैसे ब्लड का टेस्ट होता है वैसे ही यूरिन का टेस्ट होता है। तो यूरिन का जब टेस्ट आता है तो उसमें बेसिकली डॉक्टर क्या-क्या चेक करता है, एक तो यूरिक एसिड चेक करता है, जिसे आप लोग हिंदी में बोलते हैं यूरिक अम्ल। अगर इस यूरिक एसिड की मात्रा ज्यादा हुई तो डॉक्टर बोलेगा, ऊपर पर्ची में साइड में लिखेगा दाल बंद, अंडे बंद, सोयाबीन बंद, ये बंद। क्योंकि दोस्तों जो आप लोग प्रोटीन खाते हो, प्रोटीन से ही आपका जो यूज हो जाता है, जो बाकी का वेस्ट बनता है वो यूरिक एसिड होता है। तो यूरिक एसिड ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब प्रोटीन आप लोग ज्यादा खा रहे हो। और दोस्तों आपकी बॉडी में जब यूरिक मतलब प्रोटीन का जब यूज होके जो वेस्ट बचेगा ना यूरिक एसिड, तो ये आपकी हड्डियों के जॉइंट्स में जम जाता है, जिसकी वजह से पेन होता है। इसे ही आप लोग गठिया बीमारी बोलते हो, इसे ही आप लोग गाउट डिजीज बोलते हो। तो अगर आपके माताजी को या किसी को या आपको भी दोस्तों को दर्द हो रहा है तो थोड़ा सा प्रोटीन खाना कम खा लो दो चार दिन, ठीक है, क्योंकि धीरे धीरे यूरिक एसिड की मात्रा आपकी बॉडी में कम होने लग जाएगी, जो थोड़ा बहुत बचा है वो यूरिन के माध्यम से निकलना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है यार, चलो एक वो चेक करता है यूरिया, क्योंकि दोस्तों यूरिया एक प्रॉपरली निकलना चाहिए आपकी बॉडी से बाहर अगर आप लोग प्रोटीन खा रहे हो तो, क्योंकि ये क्या है, एक वेस्ट है और ये बहुत पॉइजनस वेस्ट है, अगर ये नहीं निकला ना तो हमारी बॉडी में दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। दोस्तों एक आप लोगों की बॉडी में क्या होता है, मतलब आपकी मसल्स में एक प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम क्या होता है, क्रिएटिन।
तो यार वो प्रोटीन होना कहां पर चाहिए था सर? मसल्स में होना चाहिए था, बट हो सकता है उसमें कोई दिक्कत हो गई, वो प्रोटीन आप लोग के यूरिन में निकल रहा है। तो अगर आप लोगों के यूरिन में क्रिएटिन की मात्रा ज्यादा हुई ना, इसे ही आप लोग क्या बोलते हैं? इसे ही हम लोग क्रिएटिनूरिया बोलते हैं। और ये किस विटामिन की कमी से होता है दोस्तों? विटामिन ई की कमी से होता है। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दोस्तों एक्चुअली मैं बताऊं, क्रिएटिन एक क्या है? प्रोटीन है जो कि आप लोगों के मसल्स में पाया जाता है। जो एथलीट्स होते हैं ना, वो ज्यादा इस प्रोटीन का कंज्यूम करते हैं अपनी मसल्स को बहुत स्ट्रांग बनाने के लिए। और दोस्तों एक्चुअली में जब आप लोग काम करोगे तो मसल्स वाला जो प्रोटीन होगा वो भी तो थोड़ा सा डिजॉल्व होगा, उसका भी तो मेटाबॉलिज्म होगा, उसके साथ में भी तो कुछ गतिविधि होगी, तो उसका जो वेस्ट बनता है उसको बोलते हैं क्रिएटिनिन। ठीक है, तो आप कभी यूरिन का टेस्ट कराओगे तो आप देखना आपकी यूरिन में क्रिएटिनिन भी मिलेगा। मिल, मिलना चाहिए यार, क्योंकि आपके मसल्स में जो प्रोटीन है वो भी तो धीरे धीरे डिजॉल्व हो रहा है, मतलब मेटाबॉलिज्म हो रहा है उसका, तो उसका भी तो वेस्ट बन रहा है। ठीक है, चलिए आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है मैजेंटा टंग कौन से विटामिन की कमी से होता है। दोस्तों इसको आप ही को बताना है प्लीज, क्योंकि मैंने अभी आप लोगों को बताया था, एक डिजीज बताई थी ग्लोसिटिस। अरे दोस्तों उस डिजीज में क्या था बताया था नहीं था? ग्लोसिटिस में मैंने आपको बताया था कि इसको आप लोग मेजेंटा टंग के नाम से भी जानते हो, क्योंकि इस वाले डिजीज में आपके टंग का जो कलर होता है थोड़ा सा मेजेंटा हो जाता है, और इसमें आपकी जो टंग होती है इसमें थोड़ा सा सूजन आ जाती है, थोड़ा सा इंफेक्शन हो जाता है। तो ये आप लोगों की कौन सी बीमारी है? ग्लोसिटिस। और ग्लोसिटिस जो बीमारी हो रही थी वो विटामिन बी टू की कमी से हो रहा है। नाम क्या है? राइबोफ्लेविन है। विटामिन बी टू को ही आप लोग विटामिन जी के नाम से जानते हैं। तो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, अगर आप लोगों को लगता है आपकी बॉडी में कमी है विटामिन बी टू की, तो भैया दूध पियो, दूध के सोर्स मतलब दूध के जो बाकी के प्रोडक्ट है जैसे है ना दही हो गया, छाछ हो गया, पनीर हो गया, ये सारे बटर हो गया, सारे के सारे आप लोगों के विटामिन बी टू के अच्छे सोर्स होंगे। चलिए इसका आंसर बताइए, जल्दी से बताइए दोस्तों। शरीर में डैश से नियासिन का संश्लेषण होता है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एनटीपीसी सीबीटी वन का क्वेश्चन इस बार। देखो एक्चुअली में नियासिन क्या है? आप लोगों का विटामिन बी थ्री है, आप लोग जानते हैं ना। प्यारे दोस्तों एक चीज आप लोग बताइए, जो प्रोटीन होता है ना, जो भी प्रोटीन आप लोग खाते हो ना, वो एक बहुलक है। बहुलक का मतलब बहुत छोटी छोटी चीजों से मिलकर बना होता है। तो जिन छोटी छोटी चीजों से वो मिलकर बना होता है उसको आप लोग बोलते हैं अमाइनो एसिड यानी अमीनो अम्ल। टोटल कितने अमाइनो एसिड यानी टोटल कितने अमीनो अम्ल से मिलकर प्रोटीन बनता है? बीस अमाइनो एसिड मिलकर प्रोटीन का निर्माण करते हैं। दोस्तों इस बीस अमाइनो एसिड के अलग अलग नाम होते हैं, तो उसी में से एक आप लोगों का अमाइनो एसिड है जिसका नाम क्या है? ट्रिप्टोफैन है ना। ये ट्राइप्टो नहीं होगा, ट्रिप्टो होगा, इसको ट्रिप्टो कर लेना।
तो ये ट्रिप्टोफैन जब आपकी बॉडी में आता है ना, यही विटामिन बी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। यानी इसका मतलब क्या है, जिस फूड से आप लोगों को प्रोटीन मिल रहा है उससे आपको विटामिन बी थ्री भी मिलेगा। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि प्रोटीन खाओगे, इस प्रोटीन से आप लोगों का अमाइनो एसिड मिल जाएंगे। इसमें एक अमाइनो एसिड होता है ट्रिप्टोफैन, जो कि किसमें कन्वर्ट हो जाता है, आप लोग के विटामिन बी थ्री में कन्वर्ट हो जाता है। क्लियर है क्या? तो आप लोगों को एक बार जब मैंने पढ़ाया था बताया भी था, tryptophan is converted to niacin. समझ में आ गई बात को? और इसकी कमी से थ्री डी डिजीज होती है, जो मैंने अभी आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया। बताइए next question, burning foot syndrome किस विटामिन की कमी को दर्शाता है? दोस्तों बहुत लोगों से आपने सुना होगा कि यार मेरे पैरों में जलन होती है जब मैं चलता हूं, ऐसा लगता है किसी ने भैया आग का कुछ गोला रख दिया हो। अरे यार वो डिजीज है, that is the burning foot syndrome. देखो इसमें, इसके तहत होता क्या है, आप लोगों के पैरों में काफी जलन होती है। और ऐसा नहीं है कि ये गर्मियों में ही होता है, अभी आप कोई कोई नॉर्मल बैठा उस, उसमें ऐसा लगता है यार उसके पैर के नीचे किसी ने वो रख दिया हो। तो this disease is known as burning foot syndrome. और दोस्तों ये डिजीज का एक नाम और है, मैं आपको बोल रहा हूं अन्य नाम जरूर याद रखा करो वरना दिक्कत हो जाएगी एग्जाम में, आप इतना पढ़ने के बावजूद गलती कर लोगे। तो इसी को ही हम लोग ग्रिडसन गोपेलसन सिंड्रोम के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, आप लोगों के जो ये पैर है ना, जो आपके फीट है, काफी आप लोगों के जलते हैं ना, तो ये किसकी वजह से होता है बर्निंग फीट सिंड्रोम? ये होता है विटामिन बी फाइव की कमी से, जिसे आप लोग पेंटोथेनिक एसिड बोलते हो। तो सर अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरे बर्निंग फुट सिंड्रोम है तो मुझे क्या करना चाहिए? आप लोग दोस्तों विटामिन बी फाइव वाली चीज खाओ। सर विटामिन बी फाइव वाली चीज कहां से मिलेगी दोस्तों? आप लोग मिल्क पियो, दूध है ना, आप लोग एग का जो यॉक होता है, अगर आप लोग एग खाते हो ना, अंदर का जो येलो कलर वाले की बात कर रहा हूं, मिल्क के जो प्रोडक्ट है, है ना, जो दाल है, आप लोगों को उसमें सारी चीज मिलेगी, स्वीट पोटैटो, ब्रोकली। देखो हरी पत्तेदार सब्जियों में तो सब कुछ मिलेगा, आप लोग कोई भी कमी लगे ना तो पहले हरे पत्तेदार सब्जी खाना स्टार्ट कर दो। और डर्मेटाइटिस भी होता है जिसके तहत आप लोग की स्किन पे कुछ इंफेक्शन होता है। चलिए इसका आंसर बताइए। निक्टेलोपिया क्या है? देखो मैं इस क्वेश्चन की बात कर रहा था, आपको आता सब कुछ है बट इसको गलती कर दिया। देखो विटामिन ए की कमी से हम लोग सब रट के चल जाते हैं, नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी रोग होता है। नाइट ब्लाइंडनेस होता क्या है? रात को ढंग से नहीं दिख पाना। अब आप लोग बोलेंगे सर रात में दिखेगा ही कैसे? अरे दोस्तों रात का मतलब है आठ साढ़े आठ बज रहे हैं, तो उजाला बिल्कुल नहीं है, बहुत कम है, तब भी तो आप लोग कुछ देख सकते हो, ऐसा थोड़ी बिल्कुल नहीं दिखता। तो रात के समय या बहुत कम उजाले में अगर आप लोग ढंग से नहीं देख पा रहे हो तो इसी डिजीज को बोलते हैं नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी रोग। और इस नाइट ब्लाइंडनेस का दोस्तों दूसरा नाम है निक्टेलोपिया। तो निक्टेलोपिया किसकी कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से। तो इसके तहत क्या अंधापन आ जाता है क्या नहीं? इसमें कॉर्निया खराब हो जाता है कि नहीं? इसमें आपकी आंख खराब हो जाती है कि नहीं? इसके तहत क्या होता है, आप लोग डिम लाइट में देख नहीं पाते। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी होगा। दोस्तों क्लियर है क्या? अब एक बात समझिए, एक्चुअली तीनों में आपको डिजीज बता देता हूं विटामिन ए की कमी से होने वाला। एक तो होता है आप लोगों का नाइट ब्लाइंडनेस, जिसी का, जिसी, इसी का दूसरा नाम क्या है, निक्टोलेपिया है। एक होता है जीरोथैल्मिया। जीरोथैल्मिया को हम लोग हिंदी में अश्रु शुष्क रोग भी बोल देते हैं। मैं इसको लिख देता हूं यहां पर अश्रु शुष्क, ठीक है। देखो दोस्तों अश्रु शुष्क रोग क्या होता है समझिए। आप लोगों की जो आईज होती है ना, इसमें थोड़ा लिक्विड होता है कि बिल्कुल अगर ये पूरा का पूरा सूख गया तो आपकी आंख ड्राई हो जाएगी ना, तो इसी डिजीज को बोलते हैं जीरोथेल्मिया। एक होता है केरेटोमलेशिया। दोस्तों केरेटोमलेशिया क्या होता है, ये आप लोगों की ह्यूमन आई है, है ना, ऐसी आई होती है। तो ये आई का ये जो आउटर वाला पार्ट है ये होता है कॉर्निया। तो अगर आप लोगों का कॉर्निया का शेप बिगड़ गया तो इसी को आप लोग केरेटोमलेशिया बोलेंगे। चलिए आंसर आप लोग बताएंगे, बताओ जल्दी से। और सेशन को यार शेयर करो सब अपने फेसबुक पे, ठीक है। आज देखो प्रॉमिस आपको करना पड़ेगा कि हाँ सर आप पढ़ाओ, बाकी काम मेरा है। तो बच्चा यार एक एक को भी एक एक को शेयर करोगे तभी तो मजा आएगा ना। चलो बेटा आंसर बताइए, ट्रांसकैटोलस गतिविधि डैश में प्रभावित होती है, बताओ। मतलब डैश में प्रभावित प्रभावित होती है आपकी बॉडी में किस चीज की कमी होने की वजह से जो ट्रांसकैटोलस एक्टिविटीज होती है ना, ये थोड़ी सी डिस्टर्ब होती है। अब आप लोग बोलेंगे सर ये ट्रांसकैटोलस एक्टिविटी क्या होती है, आइए मैं आप लोगों को बताता हूं। दोस्तों हमारी बॉडी में बहुत सारे एंजाइम्स होते हैं जिनका अलग-अलग कार्य होता है। तो सिमिलरली मैं आप लोगों को बता दूं, ये ट्रांसकैटोलस आप लोगों का क्या है, कुछ भी नहीं है, ये एक एंजाइम है जिसका कार्य होता है दोस्तों आरएनए का निर्माण करना। आपकी कोशिका में पाया जाता है आरएनए, ठीक है, तो उस आरएनए का निर्माण करना, समझ में आ गया। तो इसकी प्रॉपर वर्किंग के लिए आप लोगों को क्या चाहिए, विटामिन बी वन चाहिए, थायमिन चाहिए। तो अगर विटामिन बी वन थायमिन की कमी हुई तो ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाएगा। और विटामिन बी वन का ही दोस्तों नाम क्या है, थायमिन है। तो सर फिर मैं क्या खाऊं जिससे विटामिन बी वन की कमी ना हो? तो अगर आप लोग प्योर वेजिटेरियन हो मेरे जैसे तो आ जाओ राइट में, ठीक है। फ्रूट्स यानी फल, नट्स, जो होल ग्रेन के सीरियल्स होते हैं ना, अनाज के जो छिलके होते हैं, उनमें आप लोगों को विटामिन बी वन की मिलेगी। और अगर इनकेस कोई नॉन वेजिटेरियन है तो वो आप लोग मतलब जो मीट्स होते हैं, फिश होती है, मीट होती है ना, इसमें आपके क्या पाए जाते हैं, विटामिन बी वन आप लोगों को मिल जाएगा। चलिए इसका आंसर बताइए। चलिए आप लोगों से बोला जा रहा है कौन सा विटामिन रक्त के थक्के जमने में मदद करता है? तो ब्लड की क्लॉटिंग के लिए आप लोगों का होता है विटामिन के, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को पता है विटामिन के, जिसका साइंटिफिक नेम होता है फाइलोक्विनोन, ठीक है। और दोस्तों एक चीज आप लोग ध्यान रखेंगे, विटामिन के आप लोगों को ऐसा आपकी बॉडी में भी निर्माण हो सकता है इसका। सर कैसे होता है, देखो ये हमारा माउथ हो गया, ये हमारा गर्दन हो गया, मतलब हमारा ग्रास नली हो गया जिसके तहत भोजन मुंह से नीचे आएगा। फिर ये आप लोगों का पेट हो गया, पेट के बाद में छोटी आंत हो गई, छोटी आंत के बाद में हो गई बड़ी आंत। तो दोस्तों हमारी बड़ी आंत में एक बैक्टीरिया पाया जाता है जिसका नाम क्या है, ई कोलाई। तो इस बैक्टीरिया, इस जीवाणु की वजह से आप लोग के बॉडी में विटामिन के का निर्माण हो जाता है। तो सर अगर मुझे, चलो बॉडी में निर्माण हो रहा है सब छोड़ो, लेकिन मुझे फूड के माध्यम से चाहिए, तो देखो यहां पर भी आप लोगों की अहम भूमिका निभा रही है हरे पत्तेदार सब्जियां। तो यार कुछ भी समझ में नहीं आया ना जीवन में कि आज मैं क्या खाऊं क्या खाऊं, मन वैसा कर रहा है, आग बंद करके हरी पत्तेदार सब्जी वाली कोई चीज खा लिया करो, ठीक है। एग हो गया, टोमेटो हो गया, ये आप लोगों के इसके क्या हो जाएंगे, सोर्स हो जाएंगे। तो विटामिन के की अगर डेफिशिएंसी होगी तो ब्लड क्लॉटिंग में समय लगेगा, अगर कहीं पर चोट लग गई तो खून निकलता ही रहेगा, जमने में समय लग जाएगा। चलिए आंसर बताएंगे।
विटामिन के की कमी से, ये तो रक्त के थक्के में दे रही है, मैंने आपको बता दिया। जल्दी से बताइए कोबालिन किसे बोलेंगे? ये साइनोकोबेलेमिन, विटामिन बी ट्वेल्व को बोलेंगे। सिंपल क्वेश्चन है यार, चलते हैं, ठीक है। तो साइनोकोबेलेमिन बोल दीजिए, कोबेलेमिन बोल दीजिए। दोस्तों एक चीज इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, आप लोगों से कई बार पूछा जाता है कि ऐसा कौन सा विटामिन है जिसमें कोबाल्ट पाया जाता है? विटामिन बी ट्वेल्व में पाया जाता है। ऐसा मतलब बारिश के पानी में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो बारिश के पानी में, रेन वाटर में आप लोगों को विटामिन बी ट्वेल्व ही बोलेंगे। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? पर्निशियस एनीमिया होता है। दोस्तों एनीमिया में आप लोगों को बताऊं एनीमिया क्या है, आप लोग के बॉडी में के आरबीसी में अगर कोई दिक्कत आ रही है ना, तो that is the anaemia, that is the anaemia. Anaemia अलग अलग प्रकार का होता है, जैसे एक होता है मेगाब्लास्टिक एनीमिया, एक होता है आप लोगों का पर्निशियस एनीमिया। तो अगर आप लोगों से पूछा जाए मेगाब्लास्टिक एनीमिया किसकी कमी से होता है? विटामिन बी नाइन। लेकिन पर्निशियस एनीमिया पूछा जाए विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है। और क्या होता है इसमें दोस्तों, स्ट्रॉबेरी टंग डिजीज। इसमें क्या होता है, आपकी जो टंग होती है ना, इसमें छोटे कांटेदार संरचना जैसे कुछ स्ट्रक्चर हो जाते हैं, जैसे स्ट्रॉबेरी पे हाथ लगाओगे थोड़े कांटे कांटे जैसा लगता है, नहीं लगता, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे जल्दी से बताइए, ठीक है। किस विटामिन की कमी से लाल रक्त कोशिकाओं की नाजुकता और मांसपेशियों में कमजोरी में वृद्धि होती है? दोस्तों आपकी मसल्स के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट? विटामिन ई बहुत इंपॉर्टेंट है यार। अगर विटामिन ई की कमी हो तो आपकी मसल्स वीक होगी, आपकी जो आरबीसी होगी ना वो भी थोड़ी नाजुक होगी, वो भी वीक होगी, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये विटामिन ई, इसका साइंटिफिक नेम टोकोफेरोल है। इसको एंटी स्टर्लिटी विटामिन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि स्टर्लिटी से बचाता है आप लोगों को, क्लियर है। ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले बताई थी विटामिन ई के बारे में। चलिए, बेरी बेरी किस कमी से होता है? विटामिन बी वन की कमी से होता है दोस्तों। Correct answer option number D. ये तो आप लोगों का सिंपल क्वेश्चन है। यहां पर आप लोगों को एक चीज आप लोगों को ध्यान रखना है, क्या अब सर ये जो बेरी बेरी डिजीज होती है ना, ये होते क्या है ये समझाओ। हम लोग बस रट के चल जाता है विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी डिजीज होती है, बट इसमें होता क्या है आप लोग ये समझिए। एक्चुअली मैं बताऊं, beri beri can affect the cardiovascular system और सेंट्रल नर्वस सिस्टम। ये आपकी बेरी बेरी डिजीज में आपके दो चीजों पे प्रभाव पड़ता है। एक तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र क्या होता है? आप लोगों का मस्तिष्क और आपकी स्पाइनल कॉर्ड, मेरुरज्जु। कार्डियोवास्कुलर सिस्टम किसको होता है? वो वाला सिस्टम, वो वाला तंत्र जो आपकी बॉडी में ब्लड का सर्कुलेशन करवा रहा है। तो इसमें हार्ट भी आ जाएगा, ब्लड नलियां भी आ जाएगी जिनसे ब्लड आप लोगों का फ्लो कर रहा है, समझ में आ गया। तो इन पे प्रभाव पड़ता है, ठीक है, और वीकनेस भी आती है। चलिए, मेगाब्लास्टिक एनीमिया किसकी कमी से होता है? तो पर्नीसियस एनीमिया तो होता है विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से, और मेगाब्लास्टिक एनीमिया होता है विटामिन बी नाइन की कमी से, जिसका दूसरा नाम फॉलिक एसिड है, जिसको फॉलेट के नाम से भी जानते हैं। अब सर ये मेगाब्लास्टिक एनीमिया होता क्या है, थोड़ा बता तो दीजिए, अभी समझाते हैं। देखो दोस्तों, मेगाब्लास्टिक एनीमिया में क्या होता है, मान लीजिए आप लोगों की नॉर्मल जो आरबीसी है, जो रेड ब्लड सेल है, जो लाल रक्त कोशिका है, उसका शेप ऐसा है। मेगाब्लास्टिक एनीमिया में क्या होता है, जो आरबीसी होता है ना, इसका शेप बढ़ जाता है, है ना, इसका साइज बढ़ जाता है। अब आप लोग बोलेंगे सर बढ़िया है, ग्रोथ हो रही है, तो तो ग्रोथ हो रही है तो ऐसे थोड़ी यार कि आप लोग की नाक इतनी सी है, नाक भी ऐसे बड़ी कर दो क्या आपकी, बोल देना सर ग्रोथ हो रही है, है ना। तो अगर लिमिट से कोई भी चीज कम हो रही है, ज्यादा हो रही है, तो that is harmful for human body. तो मेगाब्लास्टिक एनीमिया में आरबीसी का जो शेप होता है, साइज होता है, वो बढ़ जाता है। चलिए आंसर बता दो जल्दी से, इसकी क्लिक क्लिक करने में, ठीक है। कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी, यार अभी बताया था सर सही सुमेलित है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी सही सुमेलित है। विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से पर्निशियस एनीमिया सही सुमेलित है। विटामिन बी फोर की कमी से पेलाग्रा होता है कि नहीं सर? पेलाग्रा तो आपने बताया था विटामिन बी थ्री की कमी से होता है, जिसके तीन सिम्टम्स थे, थ्री डी, डायरिया और क्या था भूल गया मैं तो, डर्मेटाइटिस और एक क्या था, डिमेंशिया। ठीक है, तो विटामिन ये मतलब ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का सही मैच नहीं है, तो correct answer option number A आप लोगों का हो जाएगा। चलिए बताइए, बहुत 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 अच्छा क्वेश्चन है, कई बार आप लोगों से पूछा जाता है। देखो यार पांच हजार इकहत्तर बच्चे देख रहे हैं, बट लाइक यार उनचालीस सौ, ऐसा कंजूस क्यों बनते हो बेटा, है ना। आ जाओ, तो निम्नलिखित में से कौन एक महिला के गर्भावस्था के प्रारंभिक चरण के दौरान जन्म दोषों को रोकने के लिए सबसे आवश्यक पोषक तत्व है? देखिए दोस्तों समझिए, कोई भी लेडी प्रेग्नेंट होती है तो ऑब्वियसली बात है अंदर भ्रूण का विकास हो रहा है, बच्चे का विकास हो रहा है, तो उसके बच्चे का प्रॉपर ब्रेन डेवलपमेंट हो, इसके लिए विटामिन बी नाइन अच्छे से कंज्यूम करना चाहिए उस लेडी को। ठीक है, तो फॉलिक एसिड प्रॉपर मात्रा होनी चाहिए। अगर फॉलिक एसिड की कमी हुई तो वो जो बच्चा होगा उसका प्रॉपरली डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। आप लोग एक चीज और ध्यान रखिएगा, विटामिन बी नाइन मैंने आप लोगों को बता दिया कि गर्भावस्था में भ्रूण के तंत्रिका विकास, नर्वस सिस्टम, ब्रेन के डेवलपमेंट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इसे ही हम लोग विटामिन एम के नाम से जानते हो, क्लियर है क्या? और इसकी कमी से आप लोग का मेगाब्लास्टिक एनीमिया भी होता है, जिसके तहत आरबीसी का शेप ज्यादा हो जा, मतलब चेंज हो जाता है, साइज आप लोगों का बढ़ जाता है। चलिए विटामिन ए का सबसे अच्छा सोर्स बताओ, जल्दी से बताओ। स्वीट पोटैटो खा लो यार, मिल जाएगा यार। ठीक है, चले आगे आ जाओ। अरे ये छोड़ो, सब बता दिया मैंने। आज से कैल्शियम के अवशोषण के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? देखो इधर समझिए दोस्तों, इधर समझिए। देखो आप लोग जब भी कोई चीज खाओगे तो अल्टीमेटली आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब तो होगी ना वो। तो जो भी भोजन होता है, जो भी आप लोगों के विटामिन होते हैं, मिनरल्स होते हैं, आपके इंटेस्टाइन, आपके आंत से ही तो आपके ब्लड में एब्जॉर्ब होते हैं। अब मान लो आप लोग कैल्शियम वाली चीज खा रहे हो लेकिन आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब ही नहीं हो रहा, तो आपकी हड्डियां स्ट्रांग होगी होगी क्या? नहीं होगी। फिर क्या करें इस केस में? तो एक्चुअली में विटामिन, मतलब कौन सा विटामिन है जो कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? Vitamin D. अगर विटामिन डी की कमी हुई तो आपकी बॉडी में कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा, आपकी हड्डियां वीक हो जाएगी, और आपकी हड्डियां जो वीक हो जाती है, इसी डिजीज को आप लोग बोलते हैं रिकेट।
ऑस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस, ये सारे के सारे हड्डियों के रोग हैं जो विटामिन डी की कमी से होते हैं, क्योंकि विटामिन डी नहीं होगा तो कैल्शियम एब्जॉर्ब कैसे होगा यार। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दोस्तों, विटामिन बी नाइन की कमी से megaloblastic anaemia, vitamin B twelve की कमी से पर्नीसियस एनीमिया। अब एक नया एनीमिया आ गया, साइड्रोब्लास्टिक एनीमिया। ये किसकी कमी से होता है दोस्तों? पहले तो हम लोग समझते हैं सिड्रोब्लास्टिक एनीमिया होता क्या है। देखो समझो, एक्चुअली में इसको आप लोग ब्रेक करके देखो। एनीमिया का मतलब क्या है? आपकी बॉडी में आरबीसी की कमी होना या आरबीसी में कुछ दिक्कत होना, हो सकता है उसका शेप चेंज हो जाए, साइज चेंज हो जाए या उसकी संख्या चेंज हो जाए, ठीक है। तो अगर आपके हेल्दी आरबीसी, जो स्वस्थ आरबीसी वो कम हो रही है, मतलब कोई में पता, पता नहीं क्या परेशानी हो गई, कोई में क्या हो गई, तो इसी चीज को आप लोग बोलते हैं एनीमिया। दोस्तों सिड्रो का मतलब है आयरन, ब्लास्टिक का मतलब है इमेच्योर। देखो आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बता दूं, जो हमारी आरबीसी होती है ना, लाल रक्त कोशिका, उसमें क्या कौन सी मेटल पाई जाती है? आयरन पाया जाता है। तो अगर आयरन आप लोगों का प्रॉपर मात्रा में नहीं है किसी आरबीसी में, तो इसी वाली डिजीज को आप लोग बोलेंगे सिड्रोब्लास्टिक एनीमिया। क्लियर है क्या? तो आप मुझे बताइए क्या बात समझ में आ गई क्या? तो ये किसकी कमी से होता है आप लोगों को बताना है, बताओ जल्दी से। विटामिन बी सिक्स, क्या बात है दोस्तों, बहुत बढ़िया दोस्तों, सेशन में मजा आया ही नहीं आया? तो आज के लिए इतना रखते हैं, कल हम लोग पढ़ेंगे कौन सा पढ़े, कल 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 स्केलेटल सिस्टम, कंकाल तंत्र, सारी हड्डियां, एक क्लास एक क्लास खत्म। तो प्यारे दोस्तों इस क्लास के PDF science magnet app में यूट्यूब क्लासेज में जाइए, आपको यहां पर मिल जाएगी थोड़ी देर बाद में। और दोस्तों don't forget to join my course, शानदार science का डर जीवन में हमेशा के लिए निकल जाएगा। कुछ इस प्रकार से कौन मिल रहा है कि 25 आउट ऑफ 25। दोस्तों नाम क्रैश कोर्स इसलिए रखा है, एग्जाम से पहले पूरा करवाऊंगा और पूरा सब कुछ डिटेल में चल रहा है। फिजिक्स कल कंप्लीट हो जाएगी, देन मैं स्टार्ट करने वाला हूं केमिस्ट्री, उसके जस्ट बाद में आप लोग का बायोलॉजी। यार इतना बेहतरीन कंटेंट, स्मार्ट बोर्ड पर क्लासेस चल रही है, ग्राफिक्स के साथ में आप लोग को PDF मिलेगी ऐप में, ठीक है। आप लोग यहां पर देखिए क्या शानदार तरीके से कंटेंट बनाया जा रहा है ना। ये मैं सब पढ़ा चुका हूं, आप बच्चों से पूछ लेना, काम को लगाओ सर एक ही स्लाइड लेकर आओ, मतलब आप लोगों को सारे डाउट वगैरह सारे दूर दूर हो जाएंगे, बिल्कुल शानदार मजे आपको आ जाएंगे। पूरा एनिमेशन के साथ में पढ़ रहे हैं, मतलब आपको कभी जीवन में ये लग नहीं सकता कि सर science ऐसी चीज है जो मुझे नहीं आ सकती। देखो बहुत प्यारे तरीके से सब कुछ पढ़ रहे हैं, मात्र मात्र 699 का है। तो ज्वाइन नाउ, आप लोग यहाँ पर बाय नाउ पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों के पास में सारे ऑप्शन आ जाएंगे। दोस्तों एक चीज मैं आप लोगों को और बता रहा हूं, अगर आप टेस्ट सीरीज पे जाओगे ना तो अभी प्राइस 14,999 बता रहा है, वो मैंने चला के रखी है जिससे कोई भी बच्चा नहीं ले, क्योंकि यार टेस्ट सीरीज में अभी टेस्टिंग चल रही है। मैं नहीं चाहता यार बिना मतलब मैं ऐसा प्रोडक्ट लाना ही नहीं चाहता जिसमें थोड़ा सा भी आपको दिक्कत हो, वरना टेस्ट सीरीज में ला 25-30 दिन में ला, ला सकता था, बट थोड़ा सा उसमें कुछ चल रहा है काम, इसलिए मैंने चला के प्राइस इतनी ज्यादा रख दी जिससे गलती से भी कोई बच्चा नहीं ले ले ना, क्योंकि अगर मान लो मैं एक सौ पचास रख देता तो पता पड़े सौ डेढ़ सौ बच्चों ने उसी दिन ले लिए, तो जबकि टेस्ट सीरीज तो अभी तैयार नहीं है ना, मतलब एक दो दिन लगेंगे ना। तो प्लीज आप लोग इसको ध्यान मत दो, आप लोग सिंपली आप लोग कोर्सेज में जाके आप लोग कोर्स ले लो। टेस्ट सीरीज जब आएगी बता दूंगा। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलेंगे शाम को चार बजे डॉपलर इफेक्ट, और आप मुझे बताइएगा क्लास कैसे लगी इस कमेंट सेक्शन में। Thank you so much.